वीडियो में बात कर लेते हैं IFCI लिमिटेड की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो IFCI में आप देखोगे यहाँ पे आज भी फॉल देखने को मिला है और वेल यहाँ पे बात आती है कि स्टॉक क्या फर्दर फॉल होने वाला है, कब उठेगा। नतीजे भी अच्छे रहे हैं इस क्वार्टर में, तो आप कहेंगे कि रिजल्ट भी अच्छे आए हैं स्टॉक के। इवन दो तीन क्वार्टर पिछले बेकार थे बट इस क्वार्टर अच्छे नतीजे आए, उसके बावजूद स्टॉक फॉल कर रहा है। तो वेल यहाँ पे आपको बता दूं कि वीक ग्लोबल क्यूज होंगी कहीं ना कहीं और मार्केट सेंटीमेंट थोड़ा बियरिश देखने को मिल रहा है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग्स ऊपर के लेवल पे हुई हैं, उसके वजह से IFCI भी उसी सेंटीमेंट के साथ थोड़ा बियरिश देखने को मिल रहा है। वेल अगर ये बियरिश सेंटीमेंट ओवरऑल मार्केट में नहीं होता तो IFCI अच्छा चल के अभी तक 60 के टारगेट आपको दिखा चुका होता, but just because of the market fall out from last week as well, वहीं से शुरुआत हुई है थर्सडे फ्राइडे से और तब से अभी तक ये कंटिन्यूएशन हैगा। तो यहाँ पे कुछ लेवल समझा रहा हूँ, वो ध्यान से देखिएगा। नीचे वाली ट्रेंड लाइन तो आपको क्लैरिटी आई गई होगी कि ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के साथ चल रही है ये ट्रेंड लाइन, जहां जहां देखें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनते हुए नजर आ रहे हैं, हर बार ही सपोर्ट बनता है और यहीं से बाउंस बैक होती थी हर बार। अब स्टॉक जब फॉल कर रहा है ऊपर से तो स्टॉक ने आज जो अपन को सपोर्ट बनाया वो 48 के आसपास बनाया, कुछ इन लेवल्स का सपोर्ट बनते हुए नजर आया और इसके नीचे फिलहाल नहीं है स्टॉक क्योंकि इन लेवल का ये जो रेजिस्टेंस है वो इसका आज का सपोर्ट है और यहाँ पे ये सपोर्ट काम कर रहा है। ऊपर की जगह से जहां से आज सेल ऑफ देखने को मिला वो अपना कुछ ये लेवल था 53 और यहाँ पे भी आप देखें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाया था स्टॉक ने एक दिन बट नहीं रुक पाया, आज ज़्यादा सेल ऑफ देखने को मिला है, इस वजह से यहाँ फर्दर फॉलिंग बनी। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बनाता हूँ, आपको क्लैरिटी वहीं से आ जाएगी। ये देखो कुछ यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन ऐसे काम कर रही है कि स्टॉक में ये जो स्पर्ट हुआ था ये सडन हुआ था और ऊपर के इस लेवल पर काफ़ी लोग ट्रैप है। मेरे पास कमेंट आए थे कुछ लोगों के और वो बोलते हैं कि अभी भी सर 65 या 70 कब तक पहुंचेगा। वेल अगर यहाँ सही चलता तो अभी तक 60 होता स्टॉक, बट यहाँ पे लोगों को ट्रैप कराया गया, ऑपरेटर ड्रिवन अच्छा खासा था हुआ उस टाइम, लोअर सर्किट भी लगे, इसके बाद फिर फॉल ऑफ बनता गया और अब यहाँ पे एक फॉर्मेशन भी क्रिएट हो रही थी, यहाँ पे कुछ ये फॉर्मेशन बन रही थी एक, और ये अच्छा निकलता अगर ये मार्केट थोड़ा सेंटिमेंट नहीं बिगाड़ता तो सही चलता। अब लोगों के मन में आ रहा है क्या फिर से नीचे जाएगा। वेल नीचे तो इतने नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे अगर आप ईएमए क्रॉस के साथ भी सपोर्ट देख लें तो फर्दर अगर फॉल स्टॉक कल के दिन बनाता है, मार्केट थोड़ा सेंटीमेंट कल भी अगर वीक दिखता है तो फिर अपना को 45 पे आसपास सपोर्ट बनेगा यहाँ कुछ इन ट्रेंड लाइंस का, और साथ ही साथ यहाँ पे ईएमए क्रॉस है 50 डे ईएमए, तो यहाँ 50 डे ईएमए पे सपोर्ट लेते हुए स्टॉक कुछ इसी दिशा में नीचे की तरफ यहाँ कहीं फिर से सपोर्ट बनाना शुरू करेगा। वेल बड़ा, बड़ा सेल ऑफ तो फिलहाल देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि उतना वीक नहीं हुआ है मार्केट के, अभी निफ्टी बाईस हज़ार तोड़ के नीचे आ गया हो, उतना वीक नहीं है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे अभी रुक सकता है स्टॉक और ये इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा कल के लिए 45 के आसपास। अब बात आती है कि यहाँ पे ये कल की बात है और कल अगर यहाँ से ऊपर की दिशा के लिए कोई मूव बनेगा, ऊपर की दिशा के लिए थोड़ा बहुत मूव बनता है तो 50 हर्डल का काम करेगा, साइकोलॉजिकल लेवल है, एक्टिव रहेंगे अब सेलर्स वहाँ पे, 50 के ऊपर निकलने में स्टॉक को फिर से दिक्कत होगी क्योंकि सेंटिमेंट अब थोड़ा बियरिश हैगा इस वजह से। पहले बुलिश था तो यहाँ गैप अप ओपनिंग के बाद निकल गया था अच्छी तरह से, बट यहाँ पे इस बार बियरिश सेंटिमेंट है तो ऊपर की दिशा के लिए थोड़ा सा दिक्कत होगी 50 51 के आसपास। इसके ऊपर नहीं आप मान के चलिए कि ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे अपन को रेजिस्टेंस 50 और 51 रहेगी अपनी रेजिस्टेंस, ये अपनी रेजिस्टेंस रहेगी। और सपोर्ट की बात आती है तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अपना जो रहेगा यहाँ पे वो रहेगा कुछ 44 पे, सॉरी 45 पे ये अपना स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। और फर्दर अगर वीक होता है तो 44 ये कुछ सपोर्ट रहेंगे, इसी जोन में चलेगा। और इस जोन में अभी से नहीं, बहुत पहले से चल रहा है, ये पूरा इसी जोन में चला है स्टॉक। आप देखें यहाँ से ऊपर गया, सडन बाय हुआ था, फिर सेल ऑफ भी हुआ, फिर इसी जोन में एंट्री ले ली स्टॉक ने और यहाँ पे जिगजैग का सिनेरियो चलते हुए नजर आ रहा है। तो IFCI को अगर पकड़ना है और नीचे ही आ रहा है तो फिर आ ही जाने दीजिए, यहाँ कहीं पे देख लेगा एक्यूमुलेट एक्यूमुलेशन करने के लिए, क्योंकि 43 के नीचे जाएगा तो वीकनेस दिखाएगा स्टॉक और 43 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा स्टॉक के लिए। तो स्टॉप लॉस जो आपका रहेगा बड़े के बड़े टाइम फ्रेम पे स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, तो 43 will be the stop loss. इसके नीचे जाएगा तो वीक होगा स्टॉक, बट वो तभी होगा जब मार्केट और ज़्यादा फॉल करे। फिलहाल ऐसे सेंटिमेंट नहीं दिख रहे हैं कि इतना ज़्यादा फॉल आ जाए, आता है बाय एनी मीन्स तब की तब देखी जाएगी। तो होपफुली अब मैंने सारी चीज़ें यहाँ क्लियर कर दी होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.